नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे डॉग की जिसने आतंकियों से लोहा लिया। जी हाँ, आतंकियों से लोहा जम्मू कश्मीर के अंदर। हम बात कर रहे हैं army dog Zoom की। दो गोलियां लगी उसको, दो गोलियां लगी, संघर्ष किया उसने पूरा, लेकिन कहते हैं कि कुदरत को कुछ और ही मंजूर था और हमारा ये डॉग भी शहीद हो गया। ये जो डॉग था Zoom, जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये जर्मन शेफर्ड ब्रीड का डॉग था और ये जम्मू कश्मीर के अंदर आतंकवादियों का पता लगाता था। ये सूंघता था कि कहाँ पर आतंकवादी छिपे हैं और इसीलिए आतंकवादी इससे खार खाए हुए थे। कहने को एक डॉग, लेकिन ये आर्मी का जो असॉल्ट डॉग है वो अपने आप में बहुत ही खास था। हर कोई उसे प्यार करता था। लगातार उसने बड़े-बड़े मिशन सॉल्व किए, बहुत सारे आतंकवादियों का पता बताया, बहुत सारी जगह बम कहाँ छिपे हैं ये बताया। बहुत ही समझदार Zoom था, लेकिन आतंकवादियों को Zoom कतई भी पसंद नहीं था और इस बार आतंकवादियों ने उसे अपना निशाना बनाया। जब वो ये जान गया कि कहाँ पर आतंकवादी छुपे हैं, तभी उस पर गोलियां चलाई गई। दो गोलियां उसको लगी। एक बार ऐसा लगा कि शायद वो सही हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और वो हमारे बीच से चला गया। तो साथियों, वैसे भी कहा जाता है कि डॉग बड़े वफादार होते हैं और हमारी आर्मी के अंदर जो डॉग हैं उनका काम भी बड़ा ही खतरनाक है और इसलिए कभी-कभी बड़ी घटनाएं हो जाती हैं। तो ऐसे में Zoom का हमारे बीच से चला जाना ये बड़ा ही दुखद है। तो दोस्तों, आप भी सोचिए कि आतंकवाद कितना खतरनाक है।